Hello friends, welcome back to pc study channel. Friends, मैं बात करने वाले हैं कि जब आप Bihar Polytechnic गवर्नमेंट कॉलेज में एडमिशन कराने जाओगे तो उस टाइम क्या-क्या डॉक्यूमेंट आपको साथ में लेकर के जाना है, राइट। और साथ में हम लोग बात करेंगे कि आप लोगों का रिजल्ट जो है कब तक जारी कर दिया जाएगा, क्योंकि जो 10 तारीख को आने वाला था वो डिले हो चुका है। साथ में हम लोग बात करेंगे कि मॉपअप होता क्या, आपने सुना होगा कि मॉपअप, तो मॉपअप क्या होता है, ग्रेड अप कैसे करें, सारी चीज़ें हम लोग इस वीडियो में बात करेंगे। तो वीडियो को पूरे अंत तक देखिएगा, चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा। तो चलिए वीडियो को करते हैं स्टार्ट। तो सबसे पहले यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं डॉक्यूमेंट लिस्ट, ठीक है। तो इसको यहाँ पे जूम आउट करते हैं जिससे आपको क्लियरली सारी चीज़ें यहाँ पे दिखे, ठीक है। तो यहाँ पे हम लोग देख लेते हैं डॉक्यूमेंट लिस्ट। तो आपको यहाँ पे सबसे पहले जो है एप्लीकेशन फॉर्म का पार्ट ए पार्ट बी लेके जाना है, ठीक है। यहाँ पे वेरीफाई होगा। उसके बाद आपको मार्कशीट लेके जाना है टेंथ का। उसके बाद यहाँ पे पासिंग सर्टिफिकेट लेके जाना है टेंथ का। उसके बाद एडमिट कार्ड लेके जाना है आपको। उसके बाद आपको रैंक कार्ड लेके जाना है। उसके बाद जेंडर वेरीफाई होगा। उसके बाद यहाँ पे कास्ट सर्टिफिकेट वेरीफाई होगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पे रेसिडेंशियल सर्टिफिकेट वेरीफाई होगा, ठीक है। उसके बाद आपका यहाँ पे स्कूल लिविंग सर्टिफिकेट या फिर आप टीसी लेके जा सकते हो, ठीक है। उसके बाद आपको minimum marks qualification, economical certificate जिसको इनकम सर्टिफिकेट बोलते हैं, ठीक है। उसके बाद अलॉटमेंट लेटर। तो ये चीज़ें आपको लेके जाना है, वेरीफाई होगा आपका, ठीक है। और यहाँ पे अब हम थोड़ा सा बात कर लेते हैं और जो है एडमिशन फ़ी कितना लगेगा। तो यहाँ पे आप देख सकते हो वन थाउजेंड का बिलिंग है, बट यहाँ पे आपको ट्वेंटी फाइव हंड्रेड रुपीज़ कम से कम लगेगा, क्योंकि और भी सारे फ़ी होते हैं, सिर्फ यहाँ पे एडमिशन फ़ी यहाँ पे ऐड है, ठीक है। और यहाँ पे अब बात कर लेते हैं मॉपअप होता क्या है, ठीक है। जब यहाँ पे फर्स्ट राउंड जो भी फर्स्ट राउंड जैसे होता है, फर्स्ट राउंड के बाद जो भी सीट बचता है, फिर सेकेंड राउंड होता है, फिर सेकेंड राउंड के बाद जो सीट बचता है, तो यदि ज़्यादा सीट बचता है तो थर्ड राउंड भी हो जाता है, यदि कम सीट बचता है तो वहाँ पे मॉपअप होता है। मॉपअप मतलब होता है कि आपको पटना जाना होगा, ठीक है। मॉपअप में रजिस्टर सबसे पहले करना होगा, यदि आप रजिस्टर नहीं किए हो तो आपको नहीं बुलाया जाएगा मॉपअप में, ठीक है। रजिस्टर करने के बाद आपके रैंक के हिसाब से आपको बुलाया जाएगा, किस दिन आपको जाना है, जिस दिन आपको बुलाएगा उस दिन आपको जाना है। बाकी कहाँ पे जाना है वो भी लोकेशन मेंशन होता है, तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगा, ठीक है। वहाँ पे जाने के बाद जो भी सीट वहाँ पे बचा होगा, ठीक है, वहाँ पे आपको बुलाया जाएगा। उसके बाद जो भी सीट बचा होगा वहाँ पे आपसे पूछेगा कि इस जगह पे सीट बचा हुआ है, कौन-कौन से जिस जिस कॉलेज में बचा होगा वो आपको बताएगा, यहाँ यहाँ पे सीट बचा हुआ है, इस इस ट्रेड में आपको कौन सा ट्रेड और कौन सा कॉलेज चाहिए। तो उसी टाइम आपको बताना होगा, जो भी आप बोलोगे वहाँ पे सीट अलाउट कर दिया जाएगा, ठीक है। तो ये होता है मॉपअप। और अब यदि बात करते हैं ग्रेड अप की, तो ग्रेड अप होता है जैसे आपका फर्स्ट राउंड में नाम आ गया, ठीक है, और आपको कॉलेज या फिर ट्रेड पसंद नहीं है, तो आपको क्या करना है, जो है आपको कॉलेज जाना होगा, जो सा कॉलेज में आया हुआ है, ठीक है, वो कॉलेज में जाना होगा और वहाँ पे आपको सारा डॉक्यूमेंट वेरीफाई करना होगा। उसके बाद यदि आप एडमिशन नहीं लोगे तो वहाँ पे ऑटोमेटिक आपका जो है ग्रेड अप कर देगा, ठीक है। एडमिशन नहीं लेने का मतलब है कि वहाँ पे आपका ग्रेड अप हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद ग्रेड अप करने में एक चीज़ और है, ग्रेड अप करने में कोई भी फ़ी नहीं लगता है, फ्री ऑफ कॉस्ट यहाँ पे ग्रेड अप आपका हो जाएगा, ठीक है। उसके बाद सेकेंड राउंड में नाम आएगा। यदि सेकेंड राउंड में बाय मिस्टेक नाम नहीं आया तो आपके रैंक के हिसाब से आपका फर्स्ट राउंड में जहाँ आया हुआ था वहीं पर रह जाएगा। तो पहले वाला सीट देखा जाए तो एक तरह से आपका रिजर्व है, कोई दिक्कत नहीं है। बाकी सेकेंड राउंड में नाम आया तो ठीक है, नहीं आया तो फर्स्ट राउंड में जहाँ पे मिला है वहीं पे आपको मिल जाएगा। उसके बाद थर्ड राउंड होता है, जैसा मैंने अभी बताया मॉप अप, ठीक है, सीट ज़्यादा नहीं बचता है, फिर तब मॉप अप होता है। तो ये चीज़ें हैं। अब बात कर लेते हैं कि यहाँ पे आपका फर्स्ट राउंड का रिजल्ट कब तक आएगा। देखिए फर्स्ट राउंड का रिजल्ट की यदि बात करें तो अभी तक कोई भी नोटिस नहीं आया है। जब तक ऑफिशियल वेबसाइट की तरफ से कोई भी नोटिस नहीं आता है तब तक कुछ भी बता पाना मुश्किल होगा, क्योंकि उसको खुद नहीं पता है कि हम कब तक जो है फर्स्ट राउंड का रिजल्ट डिक्लेयर करेंगे, इसलिए उसने कोई भी डेट अभी तक मेंशन नहीं किया है ऑफिशियल वेबसाइट पे, ठीक है। तो यदि कोई बोल रहा है तो वो गलत बोल रहा है, तो आप विश्वास ना करें और वेट करें जो है यहाँ पे ऑफिशियल वेबसाइट का, देखिए कब तक आता है। बाकी यदि बात करें तो 18 से 20 तक लग सकता है। बाकी ये भी एक्सपेक्टेड डेट है, बाकी हो सकता है इसके पहले भी आ जाए, क्योंकि जैसे ही टेक्निकल एरर एंड होता है आपका रिजल्ट आ जाएगा। तो वेट कीजिए, कोई भी न्यू अपडेट आता है तो आपको मिल जाएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, और यदि वीडियोस पसंद आए तो वीडियोस को लाइक करना और चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि इसके बाद जो भी अपडेट्स आएगा वो मैं आपको इस चैनल के माध्यम से दूंगा, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो thank you for watching this video.